Welcome to advance school of math and science, chapter 1 part 2 episode number 2 class 7 mathematics integers लेके पुनः मैं आ गया हूं, जिसमें तुमको हम सिखाऊंगा properties of addition and subtraction. आइए सिखाता हूं। Properties of addition and subtraction of integers. पहला है क्लोजर अंडर द एडिशन। इससे पहले आपने सीखा था नेचुरल नंबर के बारे में। नेचुरल नंबर एडिशन के लिए दो नेचुरल नंबर को आप ऐड करेंगे तो नेचुरल नंबर होगा, दो होल नंबर को ऐड करेंगे तो होल नंबर होगा, यानी क्लोजर प्रॉपर्टी आपका है। कौन कौन है? Whole number. उसी ढंग से Integers भी होता है। यहां पर देखो ये कहा है we have learn the sum of two whole number again whole number, यानी 17 प्लस 24 41 होता है। उसी ढंग से Integers को Integers को हम जोड़ेंगे, Integers ही होगा। अब तुम्हारे पास यहां पर ऑब्जर्वेशन करता है 17 प्लस 23 40 Integers रिजल्ट है, minus ten plus three minus seven integers है, यहां पर 75 में भी Integers है, सारे Integers है, यानी यह integers close, close under addition के लिए यह हो गया। इसको हम कैसे लिखेगा, यहां पर बात करो, नेचुरल नंबर प्लस के लिए क्लोजर है, होल नंबर भी क्लोज्ड है और प्लस Integers के लिए भी क्लोज्ड है। अब क्लोजर अंडर सब्ट्रैक्शन की बात करेंगे तो होल नंबर नेचुरल नंबर तो नहीं होगा। यह बात तुमको यहां पर पहले मैं करके दिखा देता हूं। यहां नेचुरल नंबर माइनस के लिए करो तो अगर टू माइनस माइनस फाइव हो गया, यहां माइनस थ्री, तो यह नेचुरल नंबर नहीं रहा। इसी ढंग से अगर होल नंबर की बात करोगे तो तुम्हारे पास यहां टू माइनस फोर कर दिया, माइनस टू, ये होल नंबर नहीं है, लेकिन Integers के लिए वह हो सकता है। यह माइनस टू भी Integers है, यह सारे चीज Integers Integers आएंगे, यानी integers number integers number minus के लिए क्लोजर प्रॉपर्टी से सेटिस्फाई है। अब तुम्हारे पास जो है what you observe that any pair of integers whose difference is not an integers, नहीं Integers होता है, integers close under the subtraction. Yes, we can see that integers are closed under the subtraction. If A and B are two integers, A minus B also integers. यानी आप जो है ये क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई किया। हिंदी में इसे संवृत कहते हैं, संवृत कहते हैं, संवृत कहते हैं, संवृत कहते हैं, संवृत कहते हैं।
अब कम्यूटेटिव का मतलब होता है शीट इंटरचेंज कर देना। ए प्लस बी बराबर बी प्लस ए। कोई इंसान पहले ऐसे गया, अब ऐसे गया, यहां पर ये ए है और यहां पर ये बी है, यानी ए ये A B plus A, A plus B बराबर बी प्लस ए। यह बात तुम्हारे पास क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? बिल्कुल क्लियर हो गया। माइनस एट माइनस नाइन या minus nine minus eight, minus twenty three thirty two thirty two minus twenty three, minus forty five zero zero minus forty five. यह बात तुम्हारे पास हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया कि एडिशन कम्यूटेटिव रूल को भी सेटिस्फाई करता है। अब we know that the subtraction is not commutative. बिल्कुल, अगर a minus b not equal b minus a, two minus five not equal five minus two, ये बात तुम्हारे पास क्लियर है। डिफरेंस को नहीं सेटिस्फाई करता है, यानी नॉट कम्यूटेटिव हुआ। यानी कम्यूटेटिव के सेट में कौन है कौन नहीं है, यह बात तुम्हारे पास क्लियर हो गया। अब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी यानी साहचर्य नियम को हम बात करेगा तो यह बिल्कुल है ए बी सी। अगर ए प्लस यहां बी प्लस सी कहा जाए equal A plus B plus C या B plus C plus A या A plus C plus B, यानी तीन को किसी ढंग से तुम जोड़ते हो रिजल्ट वही होता है, यानी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी से सेटिस्फाई है एडिशन के लिए। अगला यहां पर बहुत केस में बात करेंगे, अब इसी के अनुसार आपको भरना है। तो यहां माइनस थ्री माइनस थ्री तो है, यहां एक, हम्म, यहां पर प्लस होना चाहिए माइनस सेवन, यहां भी प्लस होना चाहिए, यहां माइनस थ्री माइनस वन, ये माइनस टू, ये वाला क्रिया को पहले कर दिया गया है, भरते चले जाओगे। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी को भी समझ गया। एडिटिव आइडेंटिटी का मतलब होता है कि जोड़ने से कोई इफेक्ट ना, माइनस एट में जीरो जोड़ दो, minus eight, zero minus eight minus eight, minus twenty three zero minus twenty three.
एडिटिव आइडेंटिटी जीरो कहते हैं, यह बात को समझो। ए एस्ट्रिक बी बराबर जब ए प्लस बी होता है तब, यानी एस्ट्रिक का मतलब प्लस होगा तो उस सेंस में आइडेंटिटी एलिमेंट जीरो होगा। लेकिन यहाँ ए एस्ट्रिक बी बराबर ए प्लस बी प्लस अगर यहाँ पर कोई दूसरा नंबर हो जाए ई, या यहाँ पर फाइव हो जाए, तो यहाँ आइडेंटिटी एलिमेंट माइनस फाइव हो जाएगा। यानी अगर वह एसोसिएटिव रूल को सेटिस्फाई करता है तो जो कांस्टेंट टर्म होगा यानी जो सी होगा वो निगेटिव में होगा, और चूंकि यहां सी जीरो में है इसलिए जीरो में है। अब ट्राई करना है, write the pair integers whose sum given a negative integers. ना ये देखो यार, तुम कम काम करो, खर्च ज्यादा करो, अब ऐड कर दो, देखो निगेटिव आ गया। जीरो कब होगा? जब इक्विलिब्रियम होगा। जितना अगर पांच रुपया तो पांच टॉफी है और पांच टॉफी किसी को दे दो, तुम्हारे पास जीरो बचेगा। And the integers smaller than both integers, इस ढंग से तुम आराम से कर सकते हो। अगला, write pair the integers whose difference given negative, यानी टू में से फाइव गया निगेटिव आया, यहां जीरो लाना है, ये टू और इसमें से टू घटा दो, जीरो हो जाएगा। हम समझते हैं कि आराम से तुम कर दो। Example, write down the pair of integers whose sum minus three लाना है, माइनस वन माइनस टू जोड़ दो, माइनस थ्री, डिफरेंस माइनस फाइव लाना है, टू माइनस सेवन माइनस फाइव। इस टाइप के तुम्हें एग्जाम्पल सोचने होंगे। डिफरेंस इज टू, तो seven minus five two, sum zero, या minus ten plus ten zero, five minus five zero.
एक्सरसाइज स्टार्ट हो गया है। 1.2, write down the pair integers whose sum is minus 7, minus 2 plus minus 5 is equal to minus 7, या minus 9 plus minus 5, minus 9 लिख दिया। अब इसमें माइनस सेवन लाना है तो तुम्हें प्लस टू जोड़ना पड़ेगा, माइनस सेवन हो गया। डिफरेंस इज माइनस टेन, यानी two minus twelve minus ten, minus यहां एटीन हो, minus minus eight, minus eighteen minus minus plus minus eight, sum zero हो तो यहां पर plus five minus five result zero. Write a pair negative integers whose difference given 8. यहां पर माइनस टू कर दो, minus minus ten, minus two minus plus ten. Write negative integers and positive integers whose sum minus five. Minus five है तो यहां minus seven plus two minus five. Write the negative integers and positive integers difference minus three. ये माइनस वन और डिफरेंस कह रहा है यहां टू माइनस थ्री। इस ढंग से तुम आराम से सोच सकते हो। In a quiz team score minus forty ten zero. A को जो प्राप्त हुआ minus forty plus ten plus zero बराबर माइनस थर्टी। बी को जो प्राप्त हुआ ten plus zero minus forty minus thirty. Which team score more? Can you that we can integers any order? कोई भी ऑर्डर में जोड़ोगे तो सेम आएगा। यानी एक सी को भी बना देता ना, zero plus ten minus forty.
Fill in the blanks to make of the following statement true. यहां माइनस एट है, यहां माइनस फाइव, यहां जीरो करेंगे तब होगा, यहां माइनस सत्रह करेंगे तब जीरो होगा, तेरह है, माइनस बारह है, माइनस सात, माइनस चार है, पंद्रह है, तीन है, माइनस चार लिख दी गई, पंद्रह लिख दी गई, माइनस तीन लिखना पड़ेगा। X is perfect square, तो x square perfect square होगा, लेकिन रूट में कोई जरूरी नहीं है। अब तुम्हारे पास अगली प्रश्न है, the following are the step involving the, या देखो बड़ा बार बताता हूं, x बराबर 0.23 है, यानी x बराबर ये पीरियड हो गया two three two three two three two three two three, यानी पहला स्टेप कहां लिखा हुआ है ढूंढ लिया, यानी पहला स्टेप ये करेंगे। दूसरा स्टेप तुम्हारे पास क्या है, यह बात को तुम्हें करना होगा। तो दूसरा स्टेप में जितना पीरियड रहता है उतने एक पर जीरो लगा के गुना करते हैं। तो यहां पर पीरियोडिक चूंकि टू है, दो पीरियोडिक है, तो इसको सौ से गुना करेंगे, यानी तेईस point two three two three two three हो जाएगा। यानी सेकेंड स्टेप में ये बी होगा। अब यहां पर मल्टीप्लाई करके तो तुम्हारे पास ये आ गया, यानी उसके बाद ए होगा। अब तुम्हारे पास क्या करेंगे ना, एकरा में से इसको घटा दिया तो 90 और ये 23 आ गया। यहां घटा के कौन लिखा हुआ है, तो सी लिखा हुआ है चार नंबर पे, और इससे पहले आपने घटाया था ई, तब आपका पांच हो गया, यानी आंसर हो गया D B A E C. इसकी शॉर्टकट तरीका के लिए हम जाने जाते हैं, यहां पर रेकरिंग है तो जिस पर जो भी है उसको लिख दो, जिस पर रेकरिंग नहीं है उसको घटा दो, जितना पर रेकरिंग है उतना नौ नौ लिख दो, यानी twenty three by ninety nine.
अब the following are the step involving the finding the positive value of x, x square is equal to a. X square is equal to 12.96 है, तो सबसे पहले पॉइंट हटेगा, यहां पर ए आएगा यानी सी होगा। अब एक्स स्क्वायर को यहां 36 का स्क्वायर, यहां 10 का स्क्वायर लिख सकते, यानी ए होगा, यानी एक्स बराबर यहां 36 बटे 10 लिखो, डी होगा, और एक्स बराबर 3.6 हो गया। यानी तुम्हारे पास पहले सी, सी के बाद सी के बाद ए, सी के बाद ए, उसके बाद डी और फिर बी। अब तुम्हारे पास अगला है कि the following are the step involving the finding the positive value of x. अब यहां पर एक्स स्क्वायर बराबर 8.1, 36.1, पॉइंट पॉइंट हट गया, इक्यासी बटे तीन सौ इकसठ, यानी पहला सी होगा, तो सी वाला एक ही है तो हो गया। लेकिन हम करके देखेंगे एक्स स्क्वायर यहां 9 का स्क्वायर है, यहां 19 का स्क्वायर है, यानी एक्स बराबर नाइन बाई नाइनटीन होगा, यानी सी बी ए हो गया। अगली प्रश्न है तुम्हारे पास द फॉलोइंग। यहां पर देखो थोड़ी सी प्रश्न में प्रॉब्लम है, 1.52 पर रिकरिंग है, यानी एक्स बराबर यहां पर ये ब्लैक कमांडो से है, आपको हम कर देते हैं, इसकी सुंदरता बढ़ जाएगी। लीजिए हो गया। आपको लगेगा क्वेश्चन में, यहां पर देखिए, क्योंकि देखिए कंप्यूटर है ना, कंप्यूटर में तो कुछ कुछ प्रॉब्लम आते ही रहते। 1.52222222 हो गया। अब चूंकि इसका पीरियड, पीरियड एक है इसलिए 10 से मल्टीप्लाई हो, यानी 15.2222 हो गया। अब तुम्हारे पास क्या कर देंगे, यानी पहला तुम्हारे पास क्लियर हो गया कि हम लोग ने बी को पकड़ा था, अब बी वाला दो गो है, उसके बाद डी आया, डी वाला भी दो गो है, और 10 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया बी डी ए यानी ए हो गया। अब इसकी शॉर्टकट तरीका से करेंगे तो 1.2 पर रिकरिंग है, तो यहां 152 में से 15 चला गया, जितना पर रेकरिंग रहेगा उतना 9 दशमलव के बाद वैसा अंक जिस पर रेकरिंग ना हो, तो यानी यहां पर 137 by 90, this is the answer.
अगला प्रश्न है डायरेक्शन क्वेश्चन में six to nine, column A to B. अब यहाँ पर तुम्हारे पास देख, द्वितीय छह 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 छत्तीस और तीन बार माइनस यानी माइनस छत्तीस। यहाँ पर हंड्रेड से डिवाइड करना है, दो अंक खसक जाएगा। यहाँ पर हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है तो टू पॉइंट फाइव और ए जोड़ जार के ए आ गया। आप अगला प्रश्न, which of the following pair integers have five as difference. देखो यहाँ पर दस माइनस पांच करके पांच बनाया जा सकता है। इसी ढंग से minus five minus minus ten यानी minus five plus ten is equal to भी फाइव हो सकता है, यानी पहला दूसरा यानी बोथ हो जाएगा। तो आपने इसमें एडिशन के बारे में सीखा कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन में क्या रूल होता है। तो एडिशन में आपने देखा कि क्लोजर प्रॉपर्टी यानी इसको हम यहाँ पर फाइनल Integers को कह सकते हैं एडिशन के लिए। पहला क्लोजर प्रॉपर्टी से सेटिस्फाई है, कम्यूटेटिव से है, एसोसिएटिव से है, एडिटिव आइडेंटिटी है और एडिटिव इन, इनवर्स भी है, यानी सभी गुण इसमें है। Thank you for watching Advance School Math and Science.